कैसे हो आप? उम्मीद करती हूँ कि आप खैरियत से होंगे। आज मैं आप लोग के साथ चना और मटर के स्प्राउट्स की सब्ज़ी कैसे बनाते हैं वो शेयर करने वाली हूँ। तो यहाँ पे मैंने जो ड्राई चना और मटर होते हैं उसको रात में पानी में भिगो के रख दिया। मॉर्निंग में उसे छान के एक कपड़े में गांठ बाँध के रख दिया और आठ घंटे के बाद हमारे स्प्राउट्स ऐसे मोड़ निकले हुए स्प्राउट्स रेडी हो जाते हैं। तो आप भी इसी तरीके से घर में बना सकते हैं स्प्राउट्स ईजी वे में। आप और भी मूंग के भी स्प्राउट्स बना सकते हैं, बहुत सा, बहुत चीज़ों के स्प्राउट्स बना सकते हैं। तो आप इसी तरीके से बनाइए, बाहर से लाने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ पे मैंने 200 ग्राम मैंने चना और मटर के स्प्राउट्स लिए हैं। तो यहाँ पे हम बाकी के इंग्रेडिएंट्स जान लेते हैं कि इसे बनाने के लिए हमें क्या-क्या सामान की ज़रूरत लगेगी। तो यहाँ पे मैंने गीला नारियल लिया है जो मिक्सर में बारीक करके रख दिया है मैंने। दो कोकम लिए हैं, ये एंड में हम डालेंगे अदरक लहसुन की पेस्ट, थोड़े से आलू, दो प्याज, एक टमाटर, तेज़पत्ता, करी पत्ता, रेड चिली मसाला, घाटी मसाला, हल्दी, कोरिएंडर पाउडर, गरम मसाला और तीखा लाल मसाला। तो इतना सारा सामान लगेगा। तो चलिए, तो स्प्राउट्स जब भी हम भिगो के रखते हैं तो थोड़ा सा उसमें से जो उसका स्मेल है वो नहीं आना चाहिए सब्ज़ी में। तो इसके लिए यहाँ पे मैं उसका जो स्मेल है वो निकालने के लिए मैं यहाँ पे इसको एक उबाल आने तक इसको स्प्राउट्स को हम बॉईल करेंगे अच्छे से, ताकि इसमें से सारा जो भी स्मेल है वो निकल जाए और फ्रेश हमारे स्प्राउट्स की सब्ज़ी हमें मिले। इसको एक उबाल आने तक अच्छे से उबाल आ जाएगा तो हम गैस ऑफ करके इसमें से सारा पानी निकाल के स्प्राउट्स अलग करेंगे और फिर बाद में इसे धोने की ज़रूरत नहीं है। आप चाहे तो धो भी सकते ठंडे पानी से और चाहे तो नहीं भी धो सकते हैं। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे अच्छे से उबाल आने लगा है, स्प्राउट्स अच्छे से हो चुके हैं, उसमें से सारा जो स्मेल है वो निकल चुका होगा। तो अभी हम स्प्राउट्स को अलग कर देंगे, गैस का फ्लेम ऑफ करेंगे। तो चलिए, मैंने स्प्राउट्स अलग कर दिए हैं। अभी हम कढ़ाई को गैस पे रख देंगे, गैस का फ्लेम ऑन करेंगे, इसमें थोड़ा सा ऑयल ऐड करेंगे हम।
अभी हम इसमें ऐड करेंगे तेज़पत्ता, करी पत्ता भी इसी समय ऐड करेंगे हम, प्याज भी इसी समय ऐड करेंगे और इसको अच्छे से भूनेंगे, इसका कच्चापन चला जाए। अच्छे से ब्राउन होने तक हम इसको कुक करेंगे। ये अच्छे से मैंने कुक कर लिया है, एक दो मिनट तक हम भूनेंगे। उसके बाद हम इसमें टमाटर ऐड करेंगे। इसको भी अच्छे से सॉफ्ट होने तक हम इसको कुक करेंगे। ब्राउन भी हो जाएगा तो भी चलेगा, इससे भी टेस्ट काफ़ी अच्छा आता है। इसका कच्चापन दूर होने तक हमने इसको कुक किया है। अभी हम इसमें ऐड करेंगे अदरक लहसुन की पेस्ट, इसमें ऐड करेंगे। इसको अच्छे से भूनेंगे, अदरक लहसुन की पेस्ट को भी अच्छे से भूनेंगे दो मिनट तक, इसका भी कच्चापन चला जाए। दो मिनट हमने अच्छे से अदरक लहसुन को भी भून लिया है। तो अभी हम इसमें नारियल की जो पेस्ट बनाया है वो ऐड करेंगे। गीले नारियल का पेस्ट बनाया मैंने, ये थोड़ा सा ऐड करेंगे तो सब्ज़ी का टेस्ट काफ़ी अच्छा आता है। इसका कच्चापन दूर होने तक हम इसको कुक करेंगे, भूनेंगे अच्छे से नारियल को भी। अभी हम इसमें ऐड करेंगे सारे मसाले, इसमें ऐड करेंगे हम। इसको भी अच्छे से मिक्स करेंगे। सारे मसालों को हम दो तीन मिनट तक अच्छे से भून लेंगे। और अभी ये ड्राई लग रहा है तो हम इसमें जो अदरक लहसुन की पेस्ट या मसाले हैं वो जो उसमें थोड़ा सा पानी ऐड करके हम इसमें ऐड करेंगे ताकि ये अच्छे से भून जाए, हमारे मसाले जले ना।
अभी हमारे मसालों से देखिए ऑयल छूटने लगा है तो इसका मतलब मसाले हमारे सारे कुक हो चुके हैं। अभी इसी समय हमें आलू ऐड कर देना चाहिए। आलू को पकने में थोड़ा सा समय लगता है तो हम आलू इसी समय डालेंगे। स्प्राउट्स तो हमने एक उबाल आने तक कुक किया ही है। तो मसाले सारे आलू को लगने चाहिए, उसके लिए हम इसको पाँच मिनट तक हम अच्छे से कुक करेंगे। सारे मसाले आलू को लगने चाहिए। हम इसको अच्छे से चलाते रहेंगे। अभी सात आठ मिनट के बाद हम इसमें ऐड करेंगे स्प्राउट्स हमारे। और इसको भी सारे मसाले लग जाने चाहिए, इसलिए हम इसको भी अच्छे से मिक्स करेंगे मसाले ताकि इसमें सारे घुल मिल जाए। और इससे टेस्ट काफ़ी अच्छा है। तो हम ऐसे इसको सात आठ मिनट के लिए और कुक करेंगे। आप चाहे तो ढक्कन लगा सकते हैं। सात आठ मिनट के बाद हम ओपन करके देखेंगे कि कहीं ये जल तो नहीं गया, नीचे से नहीं जला है। हम गैस का फ्लेम लो ही रखे थे, हाई पे नहीं रखना, नहीं तो जल जाएँगे सारे सब्ज़ी। तो सात आठ मिनट के बाद ये अच्छे से कुक होने, सारे मसाले एक दूसरे को लग चुके स्प्राउट्स स्प्राउट्स को भी, आलू को भी हम इसको अच्छे से चलाएँगे। अभी हम इसमें पानी ऐड करेंगे। आपको जितनी ग्रेवी चाहिए तो उस हिसाब से आप पानी इसमें ऐड कीजिए और स्प्राउट्स को और आलू को पकने के लिए भी हमें पानी की ज़रूरत लगेगी। तो उसके हिसाब से आप पानी ऐड कीजिए, आपको जितनी लगेगी। तो यहाँ पे मैं चार बाउल में वेजिटेबल बाउल्स होते हैं, वो ऐड करूँगी इसमें वाटर के। और इसको अच्छे से उबाल आने तक हम इसको कुक करेंगे ढक्कन लगा के।
आपको जितनी ग्रेवी चाहिए आप उस हिसाब से पानी ऐड कीजिए और नमक तो मैंने मसालों के साथ ही उसमें ऐड किया तो इसमें मुझे नमक की ज़रूरत नहीं है, लेकिन आप टेस्ट कर लेना कि आपको नमक की ज़रूरत है कि नहीं है। मुझे यहाँ पे नहीं लगी क्योंकि मैंने मसालों के साथ ही नमक ऐड किया था तो मुझे इतनी ही ग्रेवी चाहिए। अभी मैं इसको ढक्कन बंद करके इसको मीडियम फ्लेम पे हम इसको जब तक मटर, चना ये कुक नहीं हो जाते, अच्छे से गल नहीं जाते, तब तक मैं इसको पकाऊँगी। कम से कम तीस मिनट तक मैं इसको पकाऊँगी अच्छे से। तो तीस मिनट के बाद ये हमारा रेडी हो जाएगा। तो यहाँ पे देखिए मेरे तीस मिनट हो चुके हैं। तो मुझे ऐसी ग्रेवी चाहिए। अभी हम देखते हैं आलू पके हैं कि नहीं पके हैं। अगर आपको ज़्यादा गले हुए स्प्राउट्स चाहिए, आलू चाहिए तो आप और ज़्यादा कुक कर सकते हैं। आप कुकर में कर सकते हैं। कुकर में तीन सीटी तक हो जाएगा फटाक से, जल्दी हो जाएगा। तो यहाँ पे आलू पके कि नहीं देखते हैं। तो यहाँ पे मेरे आलू पक चुके हैं। अभी लास्ट काम करना बाकी है। हमने इसमें कोकम ऐड नहीं किया है। कोकम से बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। आप ज़रूर से ट्राई कीजिए ये मेथड। तो कोकम मैंने भिगो के रख दिया था पानी में एक घंटे पहले। तो जब आप बनाएँगे तभी भिगो के रखेंगे तो भी चलेगा। तो एंड में जब हम पाँच मिनट इसको कुक करेंगे, सिर्फ पाँच मिनट कुक करेंगे और कोकम भी तभी इसमें ऐड करेंगे और उसका पानी भी इसमें ऐड करेंगे और पाँच मिनट होते ही हम गैस का फ्लेम ऑफ करेंगे। इससे काफ़ी अच्छा टेस्ट आता है। तो हमारे पाँच मिनट हो चुके हैं, हम इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। अगर आपको ज़्यादा ही पकाना है तो आप और पका सकते हैं। अभी हम इसमें कोरिएंडर लीव्स ऐड करेंगे, धनिया ऐड करेंगे, हरा धनिया। अभी हम इसमें हरा धनिया ऐड करने के बाद इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। अभी हमारी सब्ज़ी तो पक के तैयार हो चुकी है। अभी गैस का फ्लेम ऑफ करिए। अभी हम इसे बाउल में सर्व करेंगे। तो ये देखिए, यहाँ पे मैं बाउल में इसे सर्व कर रही हूँ।
इसे बनाना बहुत ही आसान है और ये बहुत ही टेस्टी लगती है। आप लोग ज़रूर से ट्राई कीजिए। ये रोटी के साथ भी खा सकते हैं, भाकरी के साथ भी खा सकते हैं, प्लेन राइस के साथ भी खा सकते हैं, जीरा राइस के साथ भी खा सकते हैं। आपको जो अच्छा लगे, जिसके साथ अच्छा लगे आप खा सकते हैं। इसे बनाना बहुत ही आसान है और ये बहुत ही डिलीशियस लगती है। तो अगर से आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो मेरे चैनल को लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए। ऐसी वीडियो के साथ नई नई रेसिपी के साथ मैं आपको मिलती रहूँगी। तब तक के लिए अपना ख्याल रखना। ऐसी चटाकेदार खाते रहिए और अपना ख्याल रखिए। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।